हे गाइस व्हाट्स अप, तो कैसे हैं आप सब लोग? Welcome back to your own channel Deepak Yadav IAS Academy. Welcome to the daily Hindu news and editorial analysis of fifteenth of September 2020। तो गाइस आज है तारीख 15 सितंबर 2020 और है ट्यूसडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे from the view point of UPSC and other various competitive exams. तो गाइस डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले अगर आपको लेक्चर की पीडीएफ चाहिए और द हिंदू न्यूज़पेपर चाहिए, यानी कि ऐसा न्यूज़पेपर आपको चाहिए, तो आपको करना क्या है, डाउनलोड करना है टेलीग्राम। टेलीग्राम डाउनलोड करने के बाद सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav IAS Academy, आपको ये चैनल मिल जाएगा, ज्वाइन कर लेना। नहीं मिलता है कोई बात नहीं, इस चैनल का लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आपको यहाँ पे डेली न्यूज़पेपर का पीडीएफ मिल जाता है, आप जाकर डाउनलोड कर सकते हैं और डेली बेसिस पे जो नोट्स होते हैं वो आपको प्रोवाइड कर दिए जाते हैं। तो गाइज आज का एनालिसिस हमारा हो चुका है काफ़ी ज़्यादा लेट, क्योंकि नेटवर्क इशू था और एक बात और भी हो गई थी क्योंकि रात में मैं काफ़ी देर तक जगा और करा क्या मैंने आपके लिए पॉलिटी के पॉलिटी के current affairs, most important current affairs topics को मैंने एनालाइज करा है और वो मैं आपको एक वीडियो में शेयर करूंगा जो कि यूपीएससी प्रीलिम्स 2020 के पॉइंट ऑफ व्यू से वो पॉलिटी के Currentaffairs बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। और वो जो आप 4 अक्टूबर को हमारा प्रीलिम्स का एग्जाम है, आप भी यहीं पे हो, मैं भी यहीं पे हूँ, मैं आपको वो टॉपिक्स दूंगा और वहाँ पे आप उसमें से देख सकते हो कौन कौन से टॉपिक्स में से कितने कितने क्वेश्चंस आएंगे। ओके, तो गाइज मैंने उसे प्रिपेयर करते करते मुझे रात में 2:30 बज गए। फिर उसके बाद मैं आधा घंटा लेटा, आधा घंटा लेटने के बाद फिर मैं वापस 3 बजे उठा। तो 3 बजे मैंने उठ के, काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी, मेरी आंखों में जलन हो रही थी, इस वजह से मैं जो है इसे अपलोड नहीं कर पाया, मैं न्यूज़पेपर पढ़ नहीं पाया। फिर उसकी वजह से मैंने आपको एक मैसेज कर दिया था आपको 3 बजे सुबह कि यार कि मैं एनालिसिस लेट अपलोड करूँगा। मैं जब लेट उठा थोड़ा सा, तब मैंने देखा नेट नेटवर्क नहीं चल रहा है इसमें, मतलब नेट इशू आ रहा है, तो नेट का इशू था। तो इस वजह से जो है गाइज अभी यहाँ पर एनालिसिस अब जाके अपलोड हो रहा है। तो गाइज यहाँ पर आज के लिए sorry for inconvenience. I hope आप लोग सब समझ गए होंगे, आप लोग अंडरस्टैंड कर रहे हैं मेरी प्रॉब्लम। तो हालांकि आज तक हमने आज तक हमने इतना लेट एनालिसिस अपलोड नहीं किया है जितना आज लेट अपलोड हो रहा है। तो गाइस कोई बात नहीं, लेकिन हम स्किप नहीं करेंगे जितनी इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या है, हम लोगों को स्किप नहीं करना है। हम लोग स्किप नहीं करते, चाहे कितना ही लेट हो गया हो, चाहे मुझे रात में अपलोड करना हो मैं रात में अपलोड करूँगा, लेकिन एक भी दिन मिस नहीं करूँगा, ठीक है, क्योंकि ये यूपीएससी की बात है, सबसे बड़ी बात। ओके चलो पेज नंबर 15 के, पेज नंबर 15 कह रहा हूँ यार, तारीख 15 है आज, तो चलो आगे बढ़ते हैं। हम लोग पेज नंबर 1 के ऊपर आते हैं। सबसे पहला आर्टिकल आप लोगों को ये आर्टिकल दिख रहा होगा। ये वाला आर्टिकल यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से कैसे इंपॉर्टेंट है, इसमें मानसून सेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर एक क्वेश्चन आवर जो कि मैं 3-4 दिन से कवर कर रहा हूँ, क्वेश्चन आवर हटा दिया गया आपकी बार मानसून सेशन में, 0 आवर का टाइम पीरियड 1 घंटे से आधा घंटा कर दिया गया, ये चीज़ इंपॉर्टेंट हो सकती है। ओके बस, और बोला क्या गया इस आर्टिकल में कि भाई एक जो मानसून सेशन बोला गया था कि मानसून सेशन स्टार्ट हो रहा है, पहला दिन तो स्टार्ट हो गया, पहला दिन पे मानसून सेशन की मीटिंग हो गई, लेकिन पहले दिन पे ही क्या हुआ, पहले दिन पे ही नहले पे दहला, 25 एमपी जो 25 मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है वो हमारे कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव पाए गए।
अब लगा लो ये 25 एमपीज जो है वो पॉजिटिव पाए गए, तो अब पता नहीं क्या सिचुएशन देखने को मिलेगी आगे। ओके, बस आपको क्या याद रखना है, इसमें से आपको पढ़ना क्या है, monsoon session, question hour. Question hour क्या होता है, जैसे कि मैं आपको काफी बार बता चुका हूं, नोट्स चाहिए टेलीग्राम पर पड़े हुए हैं। क्वेश्चन आवर वो होता है जो पार्लियामेंट्री सिटिंग होती है उसका पहला घंटा होता है, उसे हम क्वेश्चन आवर कहते हैं, जिसमें क्वेश्चन वगैरह पूछे जाते हैं एमपीज से। उसके बाद सेकंड जो हमारा जीरो आवर होता है, जीरो आवर क्वेश्चन आवर के तुरंत बाद जो है स्टार्ट हो जाता है। क्वेश्चन आवर की टाइम पीरियड हमारी बा-, 11 से 12 बजे तक होती है और बारह बजे से, बारह बजे से 1 बजे तक हमारा जीरो आवर होता है, आप लोगों को पता होगा। और उसमें जो है क्वेश्चंस वगैरह पुटअप करे जाते हैं। और लेकिन अब की बार हुआ क्या है कि जो क्वेश्चन आवर है उसको हटा दिया गया है, यानी कि क्वेश्चन आवर को अब की बार रखा नहीं गया due to the Covid nineteen pandemic. Okay, आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट ये वाला आपको आर्टिकल दिख रहा होगा, इसमें हमारे पीएम नरेंद्र मोदी साहब ने क्या बोला कि पार्लियामेंट जो है must to back soldiers border, यानी कि पार्लियामेंट को क्या करना है भाई, सोल्जर्स को, सोल्जर्स को और सपोर्ट करना है, सोल्जर्स के पीछे हमेशा खड़े रहना है, हम लोगों को उन लोगों को और सपोर्ट करना पड़ेगा। सोल्जर्स को सपोर्ट करेंगे, जितना सोल्जर को सपोर्ट करेंगे उनको प्रोत्साहन देंगे और ज़्यादा वो अपना जो है मैक्सिमम कॉन्ट्रीब्यूशन कर पाएंगे हमारे लिए। That is the best thing. Okay, now आगे बढ़ते हैं हम लोग। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल, आप ये छोटा सा आर्टिकल देख रहे होंगे, ये भी एक अच्छा आर्टिकल है आज का। इसमें क्या बोला गया है, जो रिटेल इन्फ्लेशन है eases to 6.69% in August, यानी अगस्त के महीने में जो इन्फ्लेशन है, महंगाई है, वो काफी हद तक हम लोगों को कम दिखाई दी। कितना, 6.69% तक जो है हम लोगों को थोड़ा बहुत काम डाउन दिखा इन्फ्लेशन में। इन्फ्लेशन क्या होती है, महंगाई, याद रखना। उसके बाद यहाँ पर ये जो रिपोर्ट है इसमें कुछ चीज इंपॉर्टेंट है जो मैंने पढ़ा तो इसमें देखा कि जो फूड इन्फ्लेशन है अगस्त में फेल मार्जिनली, फूड इन्फ्लेशन कितना गिरा, यानी कि जो हमारा खाने पीने के सामान होता है, जैसे हो गया सब्जी वगैरह हो गई, इसमें काफ़ी ज़्यादा महंगाई हो जाती है, प्याज हो गया, टमाटर हो गया, तो फिर महंगा, महंगाई दिखाई देती है, ठीक है, इसमें महंगाई हो जाती है। जैसे आज हो गया, आज है 20 रुपये किलो और हो गया अभी 15 दिन बाद 80 रुपये किलो, तो फिर ये महंगाई हो जाती है, इन्फ्लेशन है। बट यहाँ पे क्या दिखा कि अगस्त के महीने में हमें इन्फ्लेशन गिरता हुआ दिखा, हालांकि फूड इन्फ्लेशन भी हमें कम होता हुआ दिखा, 9.05% तक हम लोग को कम दिखा। और ये किसने बोला, according to consumer price index, according to CPI data के थ्रू यहाँ पर इसको देखा गया है। अब ये आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से, ये सीपीआई डेटा यानी कंज्यूमर, अ, यहाँ पर प्राइस इंडेक्स होता क्या है, चलो फिर इसको हम लोग जल्दी से डिस्कस कर लेते हैं। सीपीआई आपके लिए इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा, तो ये जो इंडियन इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। Inflation India general studies paper 3 में आएगा, मॉनेटरी पॉलिसी इसका टॉपिक हो सकता है जो कि यूपीएससी ने दिया हुआ है। ओके, तो रिसेंटली क्या हुआ, जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है, इंडस्ट्रियल लेबर है, ये सब छोड़ो, ये हमारे इंपॉर्टेंट बात नहीं है। बस हम बात करें कि जो इन्फ्लेशन है, महंगाई है, उसको कैसे मेजर करा जा सकता है। मेजर दो तरीके से करा जा सकता है, होलसेल प्राइस इंडेक्स यानी जो आप होलसेल बल्क में प्रोडक्ट्स वगैरह लेते हो उसमें, यानी कि बल्क में यानी कि एक ही बार में आप लेते नहीं हो, होलसेल जिसे हम लोग कहते हैं इकट्ठा जो सामान ले लेते हो उसके थ्रू देखा जाता है। और दूसरा जो हमारा इन्फ्लेशन देखी जाती है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स पे।
ठीक है, ये मेजर करता है price changes from the perspective of retail buyer, यानी कि रिटेल बायर के पर्सपेक्टिव से जितने भी प्राइस बदल रहे हैं, घट रहे हैं, कम हो रहे हैं, उन सबको यहाँ पर देखा जाता है। और ये चीज़ इंपॉर्टेंट है कि चार टाइप्स के हमारे कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स होते हैं, ये याद रखना। पहला हमारा consumer price index for industrial workers होता है, दूसरा सीपीआई फॉर एग्रीकल्चरल लेबर, तीसरा सीपीआई फॉर रूरल लेबरर, तीसरा CPI for rural urban combined, ये सबके लिए होता है। ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग अपना जो इन्फ्लेशन है, महँगाई है, उसका पता लगाते हैं, उसको मेजर करते हैं। अब आपसे पूछा जाए इन्फ्लेशन को मेजर करने के दो मेथड कौन-कौन से हैं, वो है हमारा W P I wholesale price index और उसके बाद कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स सीपीआई। ये हमारे दो मेथड हैं through which we can, uh, measure the inflation of India. Okay, चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे बढ़ते हैं और देखें क्या आर्टिकल हमारे पेज नंबर टू के ऊपर आते हैं। पेज नंबर टू पे हमारे लिए इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स दिखाई नहीं दे रहे हैं, बट आपके लिए आज के लिए क्वेश्चन सभी लोग जो है तैयार हो जाएँ। पहला क्वेश्चन आपके लिए आ चुका है एनजीटी, ठीक है, आपकी स्क्रीन पर <laughs> तो एनजीटी क्वेश्चन आ चुका है, तो आप यहाँ पे एनजीटी के बारे में बताएँगे। सभी लोग comment में जो है इस पार्टिसिपेट करें, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो क्वेश्चंस हम लोग यहाँ पे डेली बेसिस पे सॉल्व करते रहते हैं, comment में आप लोग सॉल्व करते रहते हो, ये आपको एक क्रिस्टल क्लियरिटी मिलती रहती है, क्योंकि इसी से ही क्वेश्चन पूछा जाता है। अब यूपीएससी बहुत बार एनजीटी के ऊपर क्वेश्चन पूछ चुका है और आने वाले टाइम में भी और भी ज़्यादा संभव है, पॉसिबिलिटी है कि जो है इसके ऊपर और भी ज़्यादा क्वेश्चंस यूपीएससी पूछे। तो फिर आप गाइस सभी लोग एनजीटी के बारे में बताओगे, एनजीटी कब फॉर्म हुआ, एनजीटी की full form and the last thing is NGT का एम, एनजीटी का यहाँ पर एम क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है। ठीक है, तो आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएँगी। पेज नंबर थ्री के ऊपर आते हैं। पेज नंबर थ्री पे हमारे लिए कोई आर्टिकल इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहे। ठीक है, उसके बाद आगे बढ़ते हैं हम लोग पेज नंबर फोर के ऊपर। ये देखोगे फार्मर का प्रोटेस्ट हो रहा है अगेंस्ट एग्री ऑर्डिनेंसेस। अभी आपको पता है कि तीन, तीन जो है एग्रीकल्चर अमेंडमेंट बिल पास करे गए, जिसकी वजह से जो है हमारे फार्मर्स वगैरह हैं, हमारे कृषि भाई लोग हैं, वो लोग जो है अगेंस्ट में प्रोटेस्ट कर रहे हैं इसके कि भाई हम लोग इसको जो है अपनाएँगे नहीं। ओके, उसके बाद यहाँ पे देखोगे महाराष्ट्र में क्या हुआ है, oxygen shortage, Maharashtra moves to ensure steady supply. ठीक है, महाराष्ट्र में ऑक्सीजन शॉर्टेज है तो यहाँ पे महाराष्ट्र का मूव होगा कि कैसे कैसे यहाँ पे जो है ऑक्सीजन को सप्लाई करा जाए। ओके, इंपॉर्टेंट आर्टिकल नहीं है वो फिलहाल। अब यहाँ पर आते हैं हम लोग पेज नंबर सिक्स के ऊपर, दैट इज एडिटोरियल। एडिटोरियल होता है यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट, सभी लोगों को पता है। तो एक बार नजर मार लेते हैं कौन कौन से एडिटोरियल है। ये वाला एडिटोरियल दिख रहा होगा आपको, ये एडिटोरियल इतना खास नहीं है, बट यहाँ से हम लोग क्या पढ़ सकते हैं इस एडिटोरियल से वो मैं आपको बताऊँगा। ठीक है, एडिटोरियल हमारे लिए कोई खास नहीं है, यहाँ पे कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। उसके बाद ये वाला एडिटोरियल है, इस वाले एडिटोरियल में आपको पता करना है, ये तालिबान के बारे में पढ़ेंगे हम लोग। इसमें तालिबान के बारे में काफ़ी ज़्यादा है कि जो तालिबान सीज फायर वगैरह कर रहा था अभी भी इसका चल रहा है। उसके बाद यहाँ पर ये वाला देखोगे अर्बन एम्प्लॉयमेंट के बारे में, यानी कि शहर में जो है एम्प्लॉयमेंट को जनरेट करा जाए। शहर में एम्प्लॉयमेंट की जो है, शहर में रोजगार नहीं है बिल्कुल भी, तो शहर में रोजगार को बढ़ाने के लिए क्या-क्या स्टेप्स हम ले सकते हैं, we will discuss that. Okay, उसके बाद ये वाला आर्टिकल हमारा स्पोर्ट्स पर्सपेक्टिव से we will not discuss because this article is not so important for us from the view point of UPSC, because UPSC never ask the questions regarding the sports. Okay, यहाँ पर ये वाला आर्टिकल आप लोगों को दिख रहा होगा। इस आर्टिकल में हम लोग एक पर्सनैलिटी के बारे में जानेंगे जो हमारे सुब्रमण्य भारती साहब हैं, इनके बारे में जानेंगे। अब इन्होंने इन्होंने काफ़ी ज़्यादा इनका कॉन्ट्रीब्यूशन है हमारी कंट्री के लिए, तो इनके बारे में जानेंगे, एक इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है। ओके, और लास्ट आर्टिकल में हम लोग यहाँ पे ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के बारे में जानेंगे कि जो वर्ल्ड बैंक है उसने पॉज कर दिया है कि भाई अब कोई ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की रिपोर्ट पब्लिश नहीं कराई जाएगी। दैट इज, यहाँ पे जो बोला गया है कि वर्ल्ड बैंक अब यहाँ पर नहीं पब्लिश करेगी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की रिपोर्ट। तो हम लोग बात करेंगे ईज ऑफ डूइंग बिजनेस क्या होता है और वर्ल्ड बैंक क्या है, सब चीज़ हम लोग कवर करने वाले हैं अपने तरीके से। नाउ सबसे पहले हम लोग इस वाले आर्टिकल को देखते हैं। India greatest silence is the loudest sound, यानी कि जो इंडिया चुपचाप बैठा है इस पेंडेमिक को लेकर वो एक सबसे बड़ा साउंड है। क्यों? इंडिया का पेंडेमिक यहाँ पर आप देखोगे जो कोरोना वायरस है काफ़ी तेज़ी से फैल चुका है, 40 लाख क्रॉस हो चुका है और इंडिया की तरफ से कोई अच्छा तरीके से स्टेप नहीं उठाया जा रहा है। हालांकि अगर कोई और सिचुएशन होती है तो यहाँ पे इंडिया भी बहुत अच्छी तरीके से जो हैंडल करता है और जो है पार्लियामेंट हो गए, जजेस वगैरह हो गए। ये अभी आप देखोगे अगर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट वाला इशू देखोगे तो ये तुरंत यहाँ पर सॉल्व करा गया, तुरंत यहाँ पे अगर यहाँ पर सीजीआई के ऊपर बात आई तो तुरंत इन सब चीज़ों को देखा गया। लेकिन पेंडेमिक को नहीं संभाल पा रहे हैं ये लोग। पेंडेमिक के अगर संभालें और माइग्रेशन जो हमारे माइग्रेंट वर्कर्स हैं उनको, उनके ऊपर ध्यान दिया जाए क्योंकि उन्हें भी काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करने को मिली। तो इन सब चीज़ों के ऊपर अगर काम करेगा इंडिया तो फिर यहाँ पर ही आगे बढ़ सकता है। अदरवाइज जो है ऐसे ही अगर सिचुएशन चलती रही तो आने वाले टाइम में और भी लोग मरने वाले हैं इस पेंडेमिक से। ये पेंडेमिक बहुत बुरी हालत तरीके से, बहुत बुरी तरीके से इस समय भी फैल रहा है और आप देखोगे डेली बेसिस पे का लार्ज नंबर ऑफ केसेस जो है निकलते हुए आ रहे हैं। ठीक है, तो इस आर्टिकल में इन सब कुछ चीज़ों को क्रिटिसाइज करा गया कि भाई इंडिया इंडिया को स्टेप उठाना पड़ेगा, otherwise India will not handle this situation. Okay, चलो फिर अब आर्टिकल में मैंने बता दिया क्या है, लेकिन आर्टिकल हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है यार, आर्टिकल इतना दम नहीं है। बट इंपॉर्टेंट क्या चीज़ है, हम, हम कुछ यहाँ पे बताया गया ये कि ऐसा कुछ हमारे फ्लूज वगैरह ऐसी बीमारियां जो हैं हमारे वर्ल्ड में पहले भी आई, जैसे कि स्पेनिश फ्लू आया और बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट्स वगैरह आए, प्लेग आया जो कि चूहे से बीमारी फैली थी और उससे तो भाई साहब बहुत ही लोग मरे थे। तो अब यहाँ पे एक यूपीएससी आपसे एक क्वेश्चन पूछ सकता है, pandemics of the world means क्या, मैं आपको फिर से बताता हूँ। पेंडेमिक्स ऑफ द वर्ल्ड यानी कि पूरे दुनिया में हमारे कौन-कौन से पेंडेमिक्स आए हैं। ठीक है, ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाता है और यूपीएससी जो है इससे क्वेश्चंस पूछ सकता है क्योंकि यह काफ़ी सारी इंस्टीट्यूशंस हैं, मैगजीन्स हैं यूपीएससी के, उन लोगों ने कवर करा है। तो मैंने आपको देखो कितनी सारी पिक्चर सेंड करी है, है ना। तो आप यहाँ पर ये देखोगे, एक एक हम कर, एक एक करके डिस्कस करेंगे हम लोग। तो सबसे पहले आप देखोगे पेंडेमिक आया प्लेग, प्लेग यानी कि चूहे से फैलने वाली बीमारी आई, ठीक है। उसके बाद देखोगे ब्लैक डेथ आया, ब्लैक डेथ ने यहाँ पर टाइम पीरियड देख रहे होंगे आप 1347 से लेकर 1351 के बीच में आया और 25 मिलियन लोग यहाँ पे मारे गए थे इस बीमारी से। और प्लेग से कितने थे, तीस से चाल, तीस से 50 मिलियन तक लोग, भाई साहब this is a large number.
30 से 50 मिलियन तक लोग मरे थे इस बीमारी से। उसके बाद स्मॉल पॉक्स आया। स्मॉल पॉक्स तो बहुत ही खतरनाक बीमारी थी, इससे भी बहुत लोग मरे और आज के टाइम पे भी स्मॉल पॉक्स देखा जाता है। उसके बाद नेक्स्ट देखोगे यहाँ पर कॉलरा आया। कॉलरा से भी बहुत लोग मरे, ठीक है। कॉलरा से यहाँ पर आप देखोगे बहुत ज़्यादा जो है जनसंख्या यहाँ पे मर गई थी और बहुत खतरनाक बीमारी ये फैली थी 1817 से लेके 1823 के बीच में। उसके बाद आया हमारा स्पेनिश फ्लू, जिसे हम लोग एच वन एन वन कहते हैं, H one N one virus भी कहते हैं, ठीक है। और इसका टाइम पीरियड था 1918 से लेके 1990 के बीच में आया। 500 मिलियन लोगों को अफेक्ट कर दिया था इस वायरस ने। अब आप लगा लो 500 मिलियन, एक मिलियन में कितने होते हैं? 10 लाख, ठीक है। तो आप हिसाब लगा सकते हो 500 मिलियन लोगों को इन्फेक्ट कर दिया इस वायरस ने और 50 मिलियन लोग जो है वो मर चुके हैं, ठीक है, इस वायरस से। उसके बाद आया हमारा एक हांगकांग का flu. Hong Kong flu H three N two virus आया 1968 से लेकर 1970 के बीच में, और इसने भी जो है 1 मिलियन जो है लोगों को मार दिया था इस वायरस ने। उसके बाद हमारा एच आई वी आया, एड्स आया, इसको आज भी देखा जाता है कहीं कहीं। 1981 के टाइम पे आ रहा है, टिल आज तक प्रेजेंट है, ओके। तो इसने भी मिलियंस ऑफ लोगों की जान ले ली और बहुत ज़्यादा ये भी खतरनाक रहा। उसके बाद आया हमारा सार्स। सार्स जिसे आप लोग अभी कोविड नाइन्टीन कहते हो, क्योंकि सार्स जो है सेवरी एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, इसका ही एक वर्जन है हमारा कोविड नाइन्टीन, कोरोना वायरस इसका ही एक वर्जन है। तो सार्स पहले आया था 2002 और 2003 के बीच में आया था और इसने बहुत लोगों की इसने भी जान ली और बहुत लोगों को इन्फेक्ट किया, ओके। उसके बाद देखोगे swine flu H one N one आया, ठीक है। एच वन एन वन इसका टाइम पीरियड था 2009-2010 का बीच में, ठीक है। अभी हमने, आप समझ रहे होंगे स्वाइन फ्लू तो हमने कवर किया है अभी, वो स्वाइन फ्लू नहीं था, वो स्पेनिश फ्लू था, ओके। ये स्वाइन फ्लू है तो ये 2009-10 के बीच में आया और इसने भी मिलियंस ऑफ लोगों की जान ली। फिर उसका आया इबोला वायरस। इबोला बहुत ही ज़्यादा खतरनाक था हमारे जो है पूरे आप कह सकते हो वर्ल्ड के लिए। और ये जो इबोला वायरस आया था वेस्ट अफ्रीका से स्टार्ट हुआ था, गिनिया से, ठीक है, वहाँ से जो है ये उभर के आया और जो है काफ़ी ज़्यादा खतरनाक इसने भी फैलाया। और उसके बाद आया हमारा कोरोना वायरस। कोरोना वायरस जो कि आज के टाइम पे चल रहा है 2019 में। खैर ये इसका जो, अ, देख लिया था, इसका पैचेस जो है वो देख लिए थे चाइना में। उसके बाद से आज तक जो है हम, हम लोग सिचुएशन फेस कर रहे हैं और आने वाले टाइम में कब तक सिचुएशन फेस करेंगे ऐसा कुछ कहा नहीं जा सकता, ओके। तो कोविड नाइन्टीन की वजह से भी अभी एक फाइनल डेटा जो आएगा, जब ये कोविड नाइन्टीन से कुछ हम कंट्रोल कर पाएंगे, काफ़ी हद तक इसके ऊपर कंट्रोल कर पाएंगे, तो एक फाइनल डेटा आने की पूरी पूरी आशा है कि भाई एक फाइनल डेटा बताया जाएगा कि कितने लोग मरे इससे, ओके। तो वी विल डिस्कस दैट. चलो भाई, उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आपके लिए यह है। नेक्स्ट आर्टिकल में बोला गया कॉस्ट ऑफ पीस। अब यहाँ पे हुआ क्या है कि जो तालिबान है, आप तालिबान का काफ़ी बार नाम सुना होगा, तालिबान है क्या, तो चलो मैं पहले इसका बैकग्राउंड बता देता हूँ, ठीक है, बैकग्राउंड कवर कर लेता हूँ, उसके बाद हम लोग कुछ बातें अलग करेंगे।
तालिबान के बारे में कवर करें तो general studies paper two international level की न्यूज़ है आपके लिए। Who are the Taliban? Taliban कौन है? तालिबान एक सुन्नी फंडामेंटलिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है। तालिबान आप समझ लेना एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि इन्वॉल्वमेंट है जिसका अफगान पॉलिटिक्स में। अफगान पॉलिटिक्स में जो है इसका इन्वॉल्वमेंट है। चाहता है तालिबान अफगानिस्तान को पूरा पूरा कंट्रोल करना और तालिबान ने ये काम भी करा। तालिबान ने कंट्रोल करा almost three quarters of the country 1996 से लेके 2001 तक जो है पूरे अफगानिस्तान को कंट्रोल करके रखा अपने अंडर में। और तालिबान जो है बहुत खतरनाक ये ऑर्गेनाइजेशन है जो कि सीज फायर भी करती रहती है, यानी कि बहुत जो है गोलियाँ गोलियाँ वगैरह चलाती है और बहुत सारे सिविलियंस वगैरह मारे जाते हैं इस तालिबान की वजह से। ओके, अभी हम लोग इसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि मैं आपको बताना चाहता हूँ। ये आपको ये पॉइंट दिख रहा होगा, यहाँ पे अंडरलाइन कर लेना, अगर आप नोट्स बनाओगे तो ये अंडरलाइन कर लेना। Afghanistan under the Taliban regime, Taliban के अंडर में कब आया अफगानिस्तान? इनिशियली जब पावर में आया, जो पीपल थे अफगानिस्तान के, अफगानिस्तान के लोग थे जनरली ने इन्होंने welcome करा तालिबान को, लेकिन फिर उसके बाद सिचुएशन देखने को ऐसी मिलेगी कि तालिबान ने और ज़्यादा खतरनाक रूप अपनाया और देखोगे बहुत सारी रिस्ट्रिक्शंस वगैरह लगा दी। देखो इस्लामिक लॉ वगैरह लिया है तालिबान ने, इस्लामिक लॉज लगा दिए, विमेन और चिल्ड्रन के ऊपर जो है इंप्लीमेंट करने लगे। और आप देखोगे विमेन को रिक्वायर कर दिया कि भाई बुर्का पहनेंगी और जो है पूरा बॉडी जो है उनकी कवर रहेगी, साथ में फेस वगैरह भी कवर रहेंगे। Man had to grow beards, man वगैरह जो है वो उनको दाढ़ी उगानी पड़ेगी। तालिबान ने ये सारी चीज़ें लेकर आ गया था, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है आपके लिए। उसके बाद women could not go go out of the house without a male, यानी कि अपने पति के साथ जो विमेन है वो बाहर नहीं जाएंगी, ठीक है। उसके बाद विमेन वर्क नहीं कर सकती कोई। उसके बाद देखोगे कि Taliban discourage girls from going to school, यानी कि जो गर्ल्स वगैरह वो स्कूल वगैरह नहीं जाएंगी। गर्ल्स को बैन कर दिया above the eight age of eight, यानी कि जो आठ साल से ऊपर जो है गर्ल्स हैं वो स्कूल नहीं जाएंगी। तालिबान ने इतने सारे रिस्ट्रिक्शंस लगा दिए, टेलीविज़न को बैन कर दिया, म्यूज़िक को बैन कर दिया, पतंग नहीं उड़ाएगा कोई, सिनेमा, फोटोग्राफी, पेंटिंग, इन सबको बैन कर दिया। और जो विमेन है वो स्पोर्ट्स वगैरह कोई कुछ देखने वगैरह नहीं जाएंगी, ठीक है। तो आप देख सकते हो कितना यहाँ पे बुरा असर कर दिया तालिबान ने। तो तालिबान तो आप समझ गए होंगे एक फंडामेंटलिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है। अब क्या कर रहा है तालिबान जो है काफ़ी सारी जगह सीज फायर यानी गोलियां चलाता है और गोलियों से जो है भून देता है सभी को, ठीक है। बहुत लोगों को इसने मारा, तो आप देखोगे थ्री थ्री थाउजेंड ट्रूप्स को भी, अफगानिस्तान के ट्रूप्स को जो है तालिबान ने मारा। तो फिर अब क्या है कि तालिबान का जो सीज फायर है अभी भी रुक नहीं पा रहा है, ठीक है। जो सीज फायर जो है वो अभी ऐसे ही जो रेगुलरली चलता हुआ आ रहा है, ठीक है। तो वही सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं इस आर्टिकल में, आप लोग उन्हें पढ़ सकते हैं। ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं हम लोग। अर्बन एम्प्लॉयमेंट की बात करें at for as the focal point, यानी कि जो हमारे शहर हैं, शहर में एम्प्लॉयमेंट जो है रोजगार बहुत ज़्यादा तेज़ी से कम होता हुआ जा रहा है, तो उसको हमें बढ़ाना पड़ेगा, उसको इंक्रीज करना पड़ेगा।
क्या क्या स्टेप्स लेना है, what are the steps to take to recover these unemployment, uh, crisis. तो यहाँ पे इसको हम लोग क्या क्या हम स्टेप्स ले सकते हैं। फर्स्ट स्टेप में क्या बोला गया कि भाई scale of urbanisation, the focus on urbanisation, urban employment generation programmes, urban employment generation programmes को लेकर आया जाए जिसके थ्रू जॉब्स वगैरह क्रिएट करी जाएंगी और ये इस अनएम्प्लॉयमेंट को, इस बेरोजगारी को ख़त्म करा जाएगा। तो पहला स्टेप तो क्या बोला गया कि भैया कुछ प्रोग्राम्स वगैरह लेकर, लेकर आए जाएं। सेकंड बोला गया कि most, uh, employment intensive investment policies वगैरह को लेके जाए, एम्प्लॉयमेंट के लिए इन्वेस्टमेंट वगैरह करे जाए कि भाई इन चीज़ों पे इन्वेस्टमेंट होगा तो फिर यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो सकता है। और थर्ड चीज़ बोली गई, थर्ड यहाँ पे सॉल्यूशन दिया गया कि भाई अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको डेवलप करा जाए। अब आप एक तरीके से ये इन तीनों पॉइंट्स को कनेक्ट कर सकते हो। अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए इन्वेस्टमेंट चाहिए, अब इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए इन्वेस्टमेंट लगेगा तो, ए, हम लोग कुछ अगर पैसा लगाएंगे तो इंफ्रास्ट्रक्चर भी डेवलप होगा, इन्वेस्टमेंट भी लग रहा है, ठीक है, यानी कि इन्वेस्टमेंट का भी काफ़ी बड़ा रोल है, इंफ्रास्ट्रक्चर का भी काफ़ी बड़ा रोल है। इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा होगा तो फिर हमारी एम्प्लॉयमेंट भी अच्छी तरीके से जनरेट होगी। अब एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगी तो बेरोजगारी कम होगी। तो ये सारे सॉल्यूशंस हैं which we will, uh, we should take, ठीक है, हम लोगों को लेने चाहिए अर्बन एम्प्लॉयमेंट को ख़त्म करने के लिए। तो ये इस चीज़ के बारे में आर्टिकल था। ना आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट आर्टिकल आप लोगों को ये वाला आर्टिकल दिख रहा होगा, इसमें भरतियार साहब के बारे में बताया गया है। ये इनके बारे में जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। हालांकि ये जो पूरा आर्टिकल है ये हमारे इतना काम का नहीं है, बट जो इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है इनके बारे में कुछ ही बातें हम लोग जानेंगे और वो वही जो है हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो हम लोग देखेंगे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है प्रीलिम्स के लिए। सुब्रमण्या भारती साहब, ठीक है, जनरल स्टडीज पेपर वन के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, जिसमें आता है हमारा important personalities, Indian national movement, modern Indian history, क्योंकि इनका काफ़ी ज़्यादा बड़ा रोल है फ्रीडम फाइटर्स के साथ। ओके, तो news में क्यों है? क्योंकि प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया ने अभी ट्रिब्यूट दिया इन्हें, पोएट रिफॉर्मर सुब्रमण्या भारती साहब को, ठीक है, इनकी वन थर्टी सेवन, एक सौ सैंतीसवीं, एक सौ सैंतीसवीं बर्थ एनिवर्सरी पर इनको ट्रिब्यूट वगैरह पे करा गया। और जो ये हमारे सुब्रमण्या भारती साहब हैं, इनका जो जन्म हुआ था इलेवेंथ दिसंबर 1882 में इसका इनका जन्म हुआ। इत्यापुरम विलेज में जो है इनका जन्म हुआ, आप याद रख सकते हैं, तमिलनाडु में। ये एक पोएट थे, फ्रीडम फाइटर थे और सोशल रिफॉर्मर भी थे तमिलनाडु से। ओके, मैंने क्या बोला, फ्रीडम फाइटर भी थे ये, मैंने पहले ही बता दिया आपको, ठीक है। और यहाँ पर ये जाने जाते थे महाकवि भारतियार के नाम से भी जाने जाते थे, क्योंकि इनके काफ़ी सारे सॉन्ग्स वगैरह थे, काफ़ी सारे गाने थे जो कि इंडिया की इंडिपेंडेंस के लिए गाए जाते थे। उसके बाद इनकी कुछ पोएम्स थी, जैसे कि आप देखोगे कनन पत्तू, नीलवुम, अ, वनमिनुम कतरुम, पंचली सबतरम एंड कोयली पत्तू, ये यहाँ पे ये सारे इनके गाने वगैरह थे। इन्होंने कुछ सेंसेशनल चीज़ें पब्लिश करी थी, जैसे कि सुदेशा गीतांगल 1908 में जो है पब्लिश करा। और देखोगे काफ़ी सारा इनका जो है रोल रहा हमारे, अ, फ्रीडम फाइटर के साथ मिलकर भी इन्होंने अटेंड किया annual sessions Indian National Congress के। इंडियन नेशनल कांग्रेस के जो साल में सेशंस होते थे वो इन्होंने अटेंड करिए, डिस्कस करे कुछ national issues with extremist like Bipin Chandra Pal, BG Tilak और इन इन लोगों के साथ मिल मिलकर जो है काफ़ी सारे इश्यूज वगैरह को इन्होंने डिस्कस किया। तो आप जान सकते हो कितनी बड़ी पर्सनालिटी है ये, इनसे कोई भी क्वेश्चन आ सकता है। तो आपको मैंने सारी चीज़ें बता दी इनके बारे में, अब आप यहाँ पर क्वेश्चन जो है वो सॉल्व कर सकते हैं। ओके, चलो फिर आगे बढ़ते हैं। आगे आपको ये वाला आर्टिकल दिख रहा होगा, फॉर अ डिफरेंट यार्ड स्टिक। अब इस आर्टिकल में क्या बोला जा रहा है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस जो है उस जो उसका सर्वे है नीड्स अ रिवैम्प। यानी कि अभी क्या हुआ, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस का जो वर्ल्ड बैंक है, World Bank ease of doing business की रिपोर्ट को जनरेट करता है। वर्ल्ड बैंक क्या करता है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को लेकर आता है, इसकी रिपोर्ट बनाता है। तो हर साल की तरह इस बार भी लाया गया, ठीक है, इस बार लाया गया तो इंडिया की रैंक कितनी थी, 63। तो इंडिया काफ़ी अच्छी तरीके से इंप्रूव हुआ। जो टॉप पे कौन था वो न्यूजीलैंड था और सबसे लास्ट में कौन था वो सोमालिया था, ठीक है। 190 कंट्रीज में जो है देखा जाता है। अब ईज ऑफ डूइंग बिजनेस का मतलब क्या है, नाम से ही समझ में आ रहा होगा। अगर कोई भी कंट्री है उसके अंदर बिजनेस करना अगर बहुत ज़्यादा ईजी है, that is called ease of doing business. यहाँ पे मतलब कि अगर वहाँ पे सारी फैसिलिटीज अवेलेबल है, कोई भी बहुत आसानी से बिजनेस को स्टार्ट कर सकता है, कोई भी बहुत आसानी से बिजनेस कर सकता है, that is called ease of doing business. जिस कंट्री में जितना ज़्यादा आसान होगा बिजनेस करना वो कंट्री टॉप पर आएगी। और इसी वजह से जो न्यूजीलैंड है वो सबसे टॉप पर रहा, क्योंकि वहाँ पर सबसे ज़्यादा ईजी है बिजनेस करना। This is the report which was released by the World Bank. World Bank के थ्रू यहाँ पे इस रिपोर्ट को रिलीज करा गया। ओके, और इंडिया की रैंक आई सिक्सटी थर्ड, 63 रैंक आई, याद रखना। तो अब क्या बोला वर्ल्ड बैंक ने, बोला कि भाई जो हमारे पास सारा डेटा आया, हमने रिपोर्ट को बनाया, उस रिपोर्ट जो है वो रिपोर्ट यहाँ पे गलत भी हो सकती है, क्योंकि हमें विश्वास नहीं है कि जो डेटा आया है वो सही है या गलत है। स्टैटिस्टिकल डेटा वो हमें लग रहा है कि वो गलत डेटा है। ओके, ऐसा वर्ल्ड बैंक ने बोला। अब वर्ल्ड बैंक क्या कह रहा है कि भाई जो रिपोर्ट्स है हम उन्हें पब्लिश करना रोक देंगे, पॉज कर देंगे, अब हम पब्लिश नहीं करेंगे क्योंकि जो डेटा है वो गलत भी आ रहा है, सही भी आ रहा है, तो हम लोग पहले उन चीज़ों को देखेंगे और जो रिपोर्ट्स है उनको ऑडिट भी करेंगे, ठीक है। तो ये सारी बातें वर्ल्ड बैंक के थ्रू यहाँ पे बोली गई हैं। और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस क्या होता है मैंने आप सबको बता दिया है। अब आपसे क्वेश्चन जो बन सकता है वो वर्ल्ड बैंक से बन सकता है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस से बन सकता है। तो गाइज इन दोनों को मैंने समझा तो दिया है आपको। अब जो इसके नोट्स हैं वो टेलीग्राम पर पड़े हैं, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में, जाओ और ज्वाइन कर लो, ओके, और वहां पर आपको नोट सारे मिल जाएंगे। आगे बढ़ते हैं हम लोग। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आप लोग को ये दिख रहा होगा, Karnataka to seek nod for Mekedatu project. अब ये मेकादतु प्रोजेक्ट क्या है, इसमें बोला गया बैलेंस करने के लिए reservoir has been propose to serve water for drinking purposes. यानी जो इस प्रोजेक्ट की बात करी जा रही है, प्रोजेक्ट किस लिए काम करता है, जो पानी को स्टोर करने के लिए स्टोर करना है वाटर को, और वो वाटर जो है वो पीने लायक हो, फॉर ड्रिंकिंग पर्पजेस के लिए इस्तेमाल करा जाए। तो यहाँ पर बात क्या करी जा रही है कि जो ये 9000 करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट ये अप्रूव करा गया स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा 2017 में, इसने एक अप्रूवल रिसीव करा, ठीक है, अप्रूवल रिसीव करा यूनियन वाटर रिसोर्सेज के द्वारा, यूनियन वाटर रिसोर्सेज मिनिस्ट्री के द्वारा, ताकि जो है इस प्रोजेक्ट को जो है डिटेन कर दिया जाए। और यहाँ पर अभी जो है अप्रूवल रह चुका है, यानी कि ministry of environment and forest के थ्रू अभी अप्रूवल रह चुका है, उन्होंने अभी इसको अप्रूवल नहीं दिया है, तो इसी वजह इसी वजह से जो है ये news में है। तो कुछ बातें और मेकेदातु प्रोजेक्ट के बारे में जान लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर पहले मैं आपको दिखा दूँ ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के बारे में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इंडिया की रैंक 2014 में कितनी थी, 15, 16, 17, 18, 19। ये अच्छी अच्छी रिपोर्ट सारी आपको पास मिल जाती हैं, तो आप जाकर इन्हें ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, मेकेदातु प्रोजेक्ट के बारे में जानें तो इसके बारे में जानें तो एक मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट है जिसमें बिल्ड करना है balancing reservoir across the Kaveri river near Kanakapura in Ramnagar district. तो आप गाइस अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए जो मेकेदातु रिवर है वो किस रिवर, मेकेदातु प्रोजेक्ट है वो किस रिवर के लिए बनाया गया है, वो है कावेरी रिवर के लिए यहाँ पर इसको बनाया गया है। तो आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नाउ अब आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं अगर पूछा जाएगा भी तो। ओके, आगे बढ़ते हैं, एक आध news और देख लेते हैं, बाकी तो हमने जो इंपॉर्टेंट news है आज के लिए वो हमने खत्म कर दी है। ओके, आगे बढ़ते हैं हम लोग। एक सेकंड गाइस, देखो ये वाला आर्टिकल फिर से वही आ गया कि जो क्वेश्चन आवर है, आपकी बार क्वेश्चन आवर हमारे है नहीं पार्लियामेंट में, क्वेश्चन आवर को हटा दिया गया था। और उसके बाद आगे बढ़ते हैं, और मैंने जैसा भी आपको बताया तीन एग्रीकल्चर रिफॉर्म बिल्स को इंट्रोड्यूस करा गया है, और इन इसको बिल को इंट्रोड्यूस करने की वजह से जो हमारे फार्मर्स हैं, हमारे कृषि भाई लोग हैं, वो सब प्रोटेस्ट कर रहे हैं, इसके अगेंस्ट में खड़े हुए हैं कि भाई यहाँ पर ऐसा ना करा जाए, क्योंकि यहाँ पे इससे काफ़ी ज़्यादा परेशानियाँ हो सकती हैं। और जो ज़ीरो आवर हुआ हमारा पहला मानसून सेशन में, यानी कि पहला मानसून सेशन में हमारा जो ज़ीरो आवर हुआ था, उसमें देखा गया डिजिटल डिवाइड के ऊपर बात करी गई, यानी कि जो हमारा ऑनलाइन एजुकेशन है उसके ऊपर बात करी गई। ठीक है गाइस, तो आज के लिए बस इतना ही। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लेना, नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा और बेल आइकन जरूर दबा देना ताकि आपको डेली नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आप लोगों से कल। आज के लिए bye bye, have a nice day.